9 अक्टूबर के Gurukulprep Daily Bulletin में आपका स्वागत है। विश्व डाक दिवस ने 150 वर्षों की वैश्विक संचार और डाक सेवाओं की उपलब्धि का जश्न मनाया। भारतीय विदेश सेवा दिवस 1946 में भारत के कूटनीतिक कोर की स्थापना की स्मृति में मनाया गया। JP Nadda को WHO दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्रीय समिति के सतहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष के रूप में चुना गया। 2025 के राष्ट्रीय अनुभव पुरस्कार सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के कर्मचारियों को भी शामिल करने के लिए विस्तारित। जीन विनियमन में प्रगति के लिए Ambros और Ruvkun को चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया। RBI और मालदीव मौद्रिक प्राधिकरण ने 400 डॉलर मिलियन की मुद्रा स्वैप समझौते पर हस्ताक्षर किए। Nepal ने Prakash Man Singh Raut को नया मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने महिला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी 2024 के लिए logo और शुभंकर का अनावरण किया। Pankaj Advani ने Singapore Open billiards का खिताब जीता, फाइनल में Jaden Ong को पाँच माइनस एक से हराया। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने Prayagraj में Maha Kumbh 2025 के लिए बहुरंगी logo का अनावरण किया।
आज के Gurukulprep हेडलाइंस के लिए बस इतना ही। सुनने और अपडेट रहने के लिए धन्यवाद। याद रखें, ज्ञान सफलता की कुंजी है और हम आपको नवीनतम घटनाओं से अपडेट रखने के लिए यहाँ हैं। आप gurukulprep.com पर हर श्रेणी के टेस्ट प्रिपरेशन सकते हैं या प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। आप गुरुकुल प्रेप अपडेट्स ऐप भी प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। कल फिर हमारे साथ जुड़े महत्वपूर्ण समाचारों के लिए। तब तक जिज्ञासु बने रहें, प्रेरित रहें और सीखते रहें। आपका दिन शुभ हो।